नमस्कार दोस्तों आज हम मिलते हैं एक आटोमेटिक रेन वाइबर सेंसर के हिचाब से यह कार की वाइबर की मोटर है जिसको हम कंट्रोल कर रहे हैं एक रेन सेंसर से यह सर्कृट लगी हुई है यह यहाँ पर आने वाली बूदों को सेंस करता है जो आगे की कनेक्टेड है इस सर्कृट बूड से यहाँ पर पानी आता है सामने से जब बारिश के सामें विंडशील्ड से आएगा इसको यहाँ लगाने का मतलब यह है क्योंकि जब हवा का बहा होता है तो यह सूख भी जल दी जाएगा पर यहाँ पर यह सेंसर लगा हुआ है जो फर्दर कनेक्टे है एक मोटर के साथ तो यहाँ आप हम देखते हैं सर्केट में क्या के अपने पास है तो यहाँ में हम देख रहे हैं सेंसर से आया हुआ है क्योंकि बैटरी 12 वोल्ड की हमें सर्केट में 9 चाहिए तो हमने एक आईसी लगा हुई है जो इसको 9 वोल्ड में कनवर्ट करेगी देन हमारे पास एक 555 टाइमर नाम की आईसी है क्योंकि क्या होता कई बार मद्दी बारेश होती कई बार बार चालू और बंद हो जाएगा तो हमने क्या किया हुआ है इसमें 10 सेकंड का टाइमर लगाया हुए मला अगली बून आने से 10 सेकंड तक यह चालू रहेगा है तो नॉर्मल कारों में भी होता है यह बीच में रोख जाता है तो हमने यह बाइपास बटन दी हुई है जो कहीं बीच में रुके हुए को अपन वापस सेट कर सकते हैं कि कि इस पोजीशन नहां पर हमने एक बाइपास स्विच लगा हुआ है ताकि हम इसकी पोजीशन को सेट क कर सके हमें इसको कहा reicht ना है यह में नॉर्मल कारं में भी खरना पड़ता है तो आप लेख सकते हैं सामने से इस तरीके से पुरा हाइप निगे तो अब हमें इसमें पानी जाल गडर के चेख करते हैं तो जब सेंसर में पाएपड़ा बाता हैं तो यह जालू day होना है आग कि यह हमने देखी पानी झाला के कि लिए मांगे। कि गार मेरे चलती यह तो हवाव इंट शिल्ट से ही उते जाती तो इसको सुछ आती जाएगी और जैसे बारज बंदÓ लेगी अपने अपन बंद हो जाएगा अब जैसे ही बंद doing आपन चाहें तो इसको बीच में बंद होगा स्क्रीन के लिए टॉगल स्विच से हम क्या करेंगे इसकी पूजिशन सेट कर लेंगे जहां हमें चाहिए ताकि हमें व्यूइंग में कोई डिफेंस नहीं हुआ है फिर से एक बार चेक कर लें यह पानी हमने दिया यह देखिए फिर चालो गया जब तक पूरा पानी सूखेगा नहीं और सूख जाने के दस सेकेंड बाद यह वाई पर आटोमेटिकली खुदी भी खुद बंद हो जाता है थेंक्यू झालो झालो झालो